सब्सक्राइब करेंगे तो हम आपके नाम का एक ट्री प्लांट करेंगे तो इस इनिशेट जो मैं हमारा साथ दीजे हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे और चैनल में में सब्सक्राइब का सब्सक्राइब क्ट्राइब क्या है स्ट्राइब के अपने सामने में रिख सकते हैं यहाँ इक टेपल बनाया गया है इसमें वीट और जवार तो 2010 में कितना production हुआ था, 2011 में कितना हुआ था और 2012 में कितना हुआ था ये दोनों का production टन के अंदर दिया हुआ है मतलब wheat जो है, 30 टन हुआ था 2010 में उसका production मतलब एक farmer है, ये उसकी details है समझो, ठीक है तो इसे हमें bar diagram में represent करना है तो हम इसे बार डाग्राम में रिप्रेजेंट कैसे कर सकते हैं तो सबसे पहले हमारे पास basic वाला है जिसे हम सीधा साधा बार डाग्राम करते हैं तो इसमें हमने देखो जो white है पूरा उसे हमने weed denote किया है और जो lining के साथ है उसे हमने जवार का है और y axis की scale जो क्या है एक centimeter is equal to 10 quintal अभी देखिए यहां से एक centimeter यहने 10 quintal है तो हमने इसे represent कैसा किया है देखिए 2010 में weed जो है वो पूरा white है तो weed का production हुआ था 30 tons तो 30 तक आ गया जवार का हुआ था 10 tons तो जवार 10 तक आ गया फिर 2011 में wheat हुआ था 35 tons तो वो 35 tons तक आ गया और यह जो है जवार 15 tons उसी तरीके से 2012 में 45 tons wheat था और 15 tons जवार था अब यह जो था यह हमारा simple bar diagram था तो हम इसे ऐसे भी कर सकते है जिसका नाम है subdivided bar diagram तो subdivided bar diagram हम कैसे निकालेंगे तो उसके लिए सब से पहले आप अपना graph बना लीजिए ठीक है तो यह axis वो सब सेम रहेगा wheat का color जवार का color भी सेम रहेगा हमारा एक centimeter 10 कुंटल है 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 चलो हम लिखते थे 20, 30, 40, 50, 60, 70 और 80 तो यह हमारी scale हो गई यहां भी हम लिखते है 2010, 2011 और 2012 तो sub divided bar diagram में क्या करते हैं हम पहले लिखेंगे wheat का तो wheat का कितना ton था हमारे लिए 2010 में 30 था तो 30 तक लेके यह हो गया हमारा wheat का production 2010 के लिए फिर उसके बाद में जवार का production कितना था 2010 में 10 था तो अभी यह 30 पे एंड अपवा तो हमें 10 जवार का चाहिए तो हम यहां पे लेंगे जवार का 10 तो यह sub divided bar diagram इस तरह होता है हमने इसमें अलगल लिखा था लेकिन sub divided bar diagram में sum हम एक साथ लिखेंगे एक के उपर एक तो अभी 2011 के लिए देखते है 35 और 15 तो 35 के उपर हमारा bit close हो जाएगा और फिर उसके उपर 15 लेना है हमें ठीक है तो 40 तक फाय आ गया फिर 50 तक तो मतलब यह आ गया जवार हमारा यहां तक तो हमारा जवार आ गया यहां तक और अगले case में देखते है 45 और 15 तो हमें 45 तक लेना है तो 45 तक यहां पर आएगा ठीक है 45 तक आ गया उसके बाद हमें और 15 लेना है नहीं 60 तक तो 60 तक आगा यहां पर हमारा scale और representation सेम ही रहेगा इसके लेकिन हम अभी देख सकते हैं दोनों को हमने यहां पर अलग अलग लिखा था लेकिन हमने यहां पर दोनों को साथ में लिखा है तो यह जो था हमारा वो था sub divided bar diagram के लिए तो इसके बाद और एक आता है representation हमारा वो होता है percentage bar diagram का तो उसमें हम कैसा देखते हैं देखो अभी हमें लिखना है wheat प्लस जो वार हम percent निकालेंगे तो 2010 में कितना था 2011 में और 2012 में दोनों को मिला कि यह था 40 यह था 50 और यह था 60 तो अभी percentage wheat निकालेंगे सिर्फ 2010 में wheat कितना था 30 तो 30 by 40 into 100 तो यह कितना आ जाएगा wheat percentage यहां से कट गया फिर 3 into 25 तो यह आ गया 75 परसेंट तो 2010 में wheat का percent है 2011 में wheat का percent क्या आएगा 35 by 50 into 50 to 35 to 70 तो यह आगे 70 परसेंट और इसमें कैसा होगा 45 by 60 into 100 तो यह कट गया फिर यहां पर थ्री से हम काटेंगे फिफ्टिन त्री तर फोटिफाइग और तू बचा तू फाइदा फिफ्टिन फाइदा 75 परसेंट यहां पे भी आगे wheat का percentage ठीक है तो यह बना हमारा wheat का percentage उसके बाद अभी बचा हुआ जो है इसमें 25 परसेंट जो और 30 परसेंट जो और होगा और 25 परसेंट फिर से जो और हो जाएगा सही है न लब आपको 75 परसेंट यह हो गया तो 30 परसेंट वह हो जाएगा ठीक है तो अभी हम इसे ग्राफ में कैसे रिप्रेजेंट करते हैं देखिए तो यह हमारे पास graph है तो यह scale वही रहेगा उनका रिप्रेजेंटेशन भी सेम रहेगा लेकिन इस case में हम क्या करेंगे भी 10 से शुरू करेंगे और यह हमारा जो आखरी प्रेजेंटेशन है वीट वहार और जोनका वह सेम रहेगा अब हमरे वीट कितना है 75 Imp isn't यहां के रखiddag तो 75% चैलने में बचा हूँआ त्यक्रावार ध़किन व До April नहीं यावर को लख सकते हैं तो इसके बाद 70 कृत्यचित फिर 70 यहां पहार आए आफे पास Kevin अरप बचा हुआ 30% जो है वह हमारे जवार का है तो देखिए यहां पर यह बन गया फिर इसके बाद 2011 में 75 और 25 तो 75 यहां तक आएगा हमसे बना लेंगे यह बन गया 75% और 100 तक बचा हुआ 25 तो इस तरह से यहां पर वीट आ गया यह जवार है उपर का और नीचे का वीट तो यह हमने रिप्रेजेंट क्या है परसेंटेज की फॉर्म है ठीक है मेरे पास स्केल नहीं थी लेकिन आप समझ लीजेगा यह की स्ट्रेट लाइन से ऐसा इसके बाद हमें देखना है स्टोडेयर्ट पास हुए उन्होंने कितने मार्क्स लिया यह सब होते हैं डेट के फॉम में तो अभी डेटा जो है वो दो टाइब के होते हैं ब्रामरी डीन और सिकेंडरी डेटा अब प्रामरी प्रामरी डेटा को जमा करने में बहुत टाइम लगता है और लेकिन वह पूरा डिटेल्ड इंफर्मेशन रहता है और वह हमेशा करेक्ट और रिलायबल रहता है मतलब हम उसे हमेशा यूज कर सकते हैं उससे हमें सही आउटपूट मिलेगा और सेकेंटरी डेटा जो होता है उसमें यह होता है कि वो जल्दी मिल जाता है लेकिन वह उतना काम का नहीं होता है जितना प्रामरी डेटा है मतलब हम उसे हमेशा यूज करेंगा ऐसे नहीं हो सकता और वह थोड़ा सब्डe है बीच में कभी उठा सकते हैं तो ज्यादा रिलाइबल और करेक्ट जो फ्राम तो अभी हमारे पास एक class है बच्चों की 10 बच्चे है उसमें 10 बच्चे है उस class के अंदर तो उस class में हम उनकी height चेक कर रहा है ठीक है तो कोई है 5 feet का कोई है 4.5 feet का फिर एक बच्चा है 5 का फिर एक है 6 का फिर एक है 6.2 का फिर 5.5 फिर 4.9 और एक आखिर में ले लेंगे हम 5.2 का तो यह जो है यह दस बच्चों की हाइट से फिट के अंदर ठीक है है हाइट इन फिट ठीक है तो हमारे पास यह डेटा आ गया इस तरह से अभी हमें फ्रिक्वेंसी निकालने है तो फ्रिक्वेंसी कैसे हम यहाँ पर लिखेंगे क्लास और यहाँ पर फ्रिक्वेंसी अब यह क्लास यह क्लास नहीं है चलो हम इसे एक इस हो जाएगी ठीक है और frequency है उस height का बच्चा कितनी बार है तो आभी सबसे low वाला इसमें से कौन सा है देखिए सबसे low है 4.5 ठीक है फिर उसके बाद में देखिए 4.5 के बाद आएगा 4.9 फिर 4.9 के बाद आएगा 5 फिर 5 के बाद आएगा 5.2 फिर 5.5 फिर आएगा 6 और आखिर में 6.2 तो ये हमारे पास different different class के height different आगा तो 4.5 वाले कितने बच्चा हमारे पास ये 1 और ये 2 तो उसकी frequency हो गई 5.2 दो 4.9 वाला एक ही है तो उसकी frequency एक उसकी बाद 5 वाला देखिए 1 2 तो 5 के हो गई 2 तो इसकी बाद 5.2 पैब 5.2 वाला ये रहा 5.2 वाला एक है और यहां पर 5.7 हमने miss किया है तो 5.7 यहां दल देंगे 6 यहां पे ठीक है तो 5.5 वाला भी एक है 5.7 वाला भी एक है 6 एक है और 6.2 वाला एक है तो इन सब की सम जो अगर करेंगे तो sum of frequency equals to total number of observations आजाएगा आपने पास तो ये equals to 10 रहेंगे ठीक है तो frequency यानि उसका count कितनी बार आया तो हमें अभी frequency को distribute करना है तो हम frequency को distribute कैसे कैसे कर सकते है तो frequency distribute करने के थरीक आपको बाताता हूं मैं तो डेटा जो होता है हमारा एक तुक समझो अभी हम किसी population के बारे में बात करें अभी हमने सिर्फ यहां पर दस बचो की बात की थी लेकिन समझो कई हमें ऐसा देखना है कि कि किसी रैली में आकर बहुत सरे बहुत बड़ा population है समझो लाखो लोग है और हमें लाखो लोगों के हाइट देखने है तो उस टाइम पर हमें ऐसा हर एक हाइट का नहीं सकते क्योंकि एक फीट के अंदर बारा इंच होते है तो फोर से लेके फाइट तक बारा आ जाएंगे नंबर्स तो ऐसे बहुत सारा डेटा आपने पास कलेक करना पड़ेगा तो उसलिए हम क्या करते हैं उसे हम ग्रूप कर देते है डेटा को तो फ्रिक्वेंसी कैसे होती ह फ्रिक्वेंसी ऑफ ग्रूप डेटा होती है और अन-ग्रूप डेटा होती है तो ग्रूप डेटा में आभी हमने हीट का केस देखा था तो हइड के के में हम क्या ले लेंगे 4 से 5 feet ले लेंगे फिर उसके बाद 5 feet से 6 feet किसकी height है फिर 6 feet से 7 feet किसकी height है तो यह ऐसा group data हो जाएगा ठीक है तो मतलब यह group है एक मिनिटा एक्सामपल देखाँ